Hello guys, welcome back to my channel. सामने आप देख रहे हैं मारुति स्विफ्ट का ZXi CNG 2024 variant. और भाई ये जो कलर है ये है खास, क्योंकि ये है ब्लैक कलर। पहले आपको मारुति की गाड़ियों में ब्लैक कलर नहीं मिलता था, लेकिन अब मारुति अपनी सभी गाड़ियों में धीरे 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 ब्लैक कलर इंट्रोड्यूस कर रही है। वैसे भी स्विफ्ट का लुक भाई काफ़ी कमाल का निकलता है और भाई ब्लैक कलर में काफ़ी गजब का लुक दे रही है गाड़ी। डिटेल में रिव्यू करने वाले हैं, चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कर लो और भाई वीडियो को एक लाइक आप जरूर कर सकते हैं। डायमेंशन में कोई भी बदलाव नहीं किया है, बट जो ब्लैक कलर है वो भाई गाड़ी को काफ़ी खास बना देता है। ये गाड़ी भाई रोड पे चलती हुई काफ़ी गजब की लगती है। लोग इस गाड़ी में मॉडिफिकेशन भी काफ़ी ज़्यादा करवाते हैं, लेकिन अब भाई मुझे नहीं लगता इस गाड़ी में कोई भी ज़्यादा मॉडिफिकेशन की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले बात करें रेट की, तो भाई वो सुन के आप हिल जाओगे। आठ लाख साठ हज़ार रुपये एक्स शोरूम है, वहीं नौ लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये, लगभग दस लाख रुपये ऑन रोड है भिवाड़ी राजस्थान में ये गाड़ी लेने के लिए। जहाँ पे लोग SUV गाड़ी बाय करते हैं, वहीं भाई दस लाख रुपए में आपको जो है हैचबैक सीएनजी देखने को मिलती है। ठीक है, सब कुछ वीडियो में होने वाला है। सबसे पहले बात करें गाड़ी के लुक की, तो डेफिनेटली लुक गाड़ी का जाना पहचाना है। ठीक है, बहुत ही प्यारा लुक देती है सामने से। वहीं विड्थ की बात करें तो लगभग 1735 mm की गाड़ी में आपको विड्थ देखने को मिलेगी। ठीक है, ये है गाड़ी की चाबी। सेम मारुति की जो की आती है वही यहाँ पे मिलती है। लॉक का बटन है, अनलॉक का बटन है, वही पिट पिट वाला आपको यहाँ पे साउंड मिलता है। जो हेडलैम्प है कोई भी बदलाव आपको नहीं मिलेगा। V X I C N G, Z X I C N G same जो है आपको हेडलैम्प मिलता है। हेलोजन में आ जाते हैं, फॉग लैम्प जो है इस वेरिएंट में आ जाते हैं, क्योंकि भाई Z X I C N G है। वहीं इंडिकेटर सामने आप देख पा रहे हैं। गाड़ी की ग्रिल कुछ इस प्रकार से मिलती है, जो कि दिखने में काफ़ी प्यारा लुक देती है। आगे का जो गाड़ी का लुक है ना वो भाई काफ़ी अच्छा लगता है और भाई इसी लुक की वजह से जो है लोग इस गाड़ी को बाय करना पसंद करते हैं। ठीक है, लगभग आपको साठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे Z X I C N G के लिए अगर आप V X I C N G लेना चाहते हैं। अगर आप इसका V X I C N G variant लेते हो तो लगभग आपको साठ हज़ार रुपये सस्ता पड़ता है। यह है गाड़ी का साइड लुक। साइड से भी भाई गाड़ी काफ़ी गजब की लगती है, एक स्पोर्टी सा लुक निकल के आता है गाड़ी में। लेंथ की बात करें लगभग साढ़े चौंतीस सौ एम एम की गाड़ी में लेंथ मिलती है। यह है गाड़ी का टायर सेक्शन। ठीक है, एक सौ पिचासी पैंसठ आर पंद्रह एलॉयज आ जाते हैं। वहीं आगे डिस्क ब्रेक है, रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है। ठीक है, जो ये आप साइड में क्लैडिंग देख रहे हैं ये पार्ट ऑफ एसेसरीज, इस वेरिएंट में क्लैडिंग नहीं आती है। ठीक है, ओआरवीएम आपको बॉडी कलर मिलेगा, वहीं जो डोर हैंडल है ये भी आपको बॉडी कलर मिलते हैं। इंडिकेटर जो है इसके ऊपर जो है आपको देखने को मिलेंगे। बाकी जो रेन वाइजर देख रहे हैं ये पार्ट ऑफ एसेसरीज है। रियर में जो डोर हैंडल है वो आपको यहाँ पे मिलता है और भाई कुछ ऐसी कहानी मिलती है साइड से। इस गाड़ी का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज वहीं अगर बात करूँ लुक की, तो भाई ये जो वेंट है ना, इससे गाड़ी का लुक जो है मुझे ज़्यादा सही नहीं लगता। ये जो वेंट है वो अंदर होना चाहिए था पेट्रोल वेंट के साथ, लेकिन स्पेस ना होने की वजह से जो सीएनजी वेंट है वो आपको साइड में मिलता है। ये देखो, ये जो ढक्कन है ये ओपन हो जाता है और उसके बाद जो है आप यहाँ से सीएनजी ले पाएंगे, जो कि थोड़ा सा ओड लगता है। लेकिन ब्लैक कलर होने के बाद और जो ये वेंट है ये भी ब्लैक कलर का हो जाता है, जो लुक है ना वो इतनी ख़राब नहीं लगती, लेकिन अगर आप इसका वाइट वाला वेरिएंट लोगे तो भाई वहाँ पे जो वेंट है वो अलग से ही दिखता है। यह है गाड़ी का रियर लुक। रियर से भी एज यूजुअल काफ़ी अच्छी लुक देती है गाड़ी, है ना। इस गाड़ी का कहना ही का लुक की वजह से गाड़ी को सबसे ज़्यादा लोग बाय करते हैं। स्पॉइलर यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है। डिफोगर यहाँ पे आ जाता है, रियर वाइपर, रियर वोसर जो है यहाँ पे आपको मिलेगा। जो स्पॉइलर है इसकी वजह से भाई गाड़ी और भी ज़्यादा स्पोर्टी हो जाती है। एंटीना आपको ऊपर मिल जाता है। टेल लैम्प्स की बात कर ले तो यहाँ पे एलईडी में टेल लैम्प्स मिल जाते हैं। इसके ऊपर जो है आपको ब्लैक कलर की क्लैडिंग देखने को मिलेगी, जो कि पार्ट ऑफ एसेसरीज है। अच्छी लगती है ये ब्लैक कलर की क्लैडिंग, ठीक है। स्विफ्ट की यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है, फोर पॉइंट्स पार्किंग सेंसर के यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। बूट को अनलॉक करके आपको दिखा देते हैं बूट स्पेस। तो भाई ये है ओवरऑल बूट स्पेस। और टैंक की बात कर लेते हैं तो गाड़ी में आपको 55 लीटर वाटर कैरिंग कैपेसिटी का टैंक मिलेगा। लगभग 7 किलो से लेकर 8 किलो तक जो है इस टैंक में सीएनजी आ जाती है। सीएनजी आने के बाद भाई गाड़ी काफ़ी बढ़िया जो है माइलेज आपको निकाल के देती है। वहीं बूट स्पेस की बात करें, हैचबैक है, गाड़ी में टैंक भी रखा हुआ है, इसलिए जो बूट स्पेस है वो भाई कॉम्प्रोमाइज़ तो होगा, लेकिन हाँ छोटे मोटे बैग आ जाते हैं। स्पेयर व्हील आपको पीछे मिलेगा फुल साइज़ के साथ, वहीं लैंप भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। कुछ इतना सही स्पेस निकलता है। यहाँ पे पार्सल ट्रे मिल जाती है, प्रॉपर कवरिंग जो है आपको ऊपर मिलती है। कोई भी गाड़ी लो भाई सीएनजी में बूट स्पेस से तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। भले आज के टाइम में टाटा की गाड़ी आ रही है जो कि भाई बूट स्पेस को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती है, ठीक है, लेकिन मारुति की गाड़ी में आपको बूट स्पेस से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि भाई गाड़ी में पीछे काफ़ी बड़ा टैंक रखा होता है। डोर हैंडल के ऊपर आपको मिल जाता है रिक्वेस्ट सेंसर, आराम से जो है गाड़ी में कीलेस एंट्री कर सकते हैं आप, ठीक है। ये है इंटीरियर, और जैसे गाड़ी बाहर से वैसे ही गाड़ी अंदर से फुली ब्लैक जो है आपको इंटीरियर मिलने वाला है। काफ़ी प्रीमियम लुक देता है इंटीरियर। डोर ओपनिंग वाइड है, एंट्री एग्जिट करने में दिक्कत नहीं होने वाली। और डोर ट्रिम पे आपको पूरा सॉफ्ट टच मिलेगा। ऑल फोर पाउंडो के बटन्स यहाँ पे आ जाते हैं। स्पीकर गाड़ी मिलेंगे, है ना। गाड़ी में आपको सिक्स स्पीकर का सेटअप मिल जाता है, जिसमें चार स्पीकर और दो ट्वीटर मिलते हैं। बोतल होल्डर यहाँ पे मिल जाता है, और भाई यहाँ पे आपको मिलेगा सिल्वर का यूज, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। सीट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है। ये जो आप देख रहे हैं ये पार्ट ऑफ एसेसरीज है। वहीं यहाँ पे फ्यूल को चेंज करने का बटन मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल है, और यहाँ पे हेडलैम्प को लेवल करने का बटन मिल जाता है। जेड एक्स आई वेरिएंट है, इसलिए यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी मिलेगा। अंदर बैठ के देख लेते हैं क्या कहानी मिलती है। सीट गाड़ी की काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, और भाई जो ये गाड़ी है ना काफ़ी हैंडी है। इस गाड़ी को आप कैसे भी लेके जाओ रोड पे, और भाई इस गाड़ी का माइलेज, इस गाड़ी का लुक ओवरऑल भाई काफ़ी गजब का है। लोग इस गाड़ी को सबसे ज़्यादा बाय करते हैं हैचबैक सेगमेंट के अंदर, ठीक है। इग्निशन करते हैं स्टार्ट। स्टीयरिंग की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको मिलती है डी कट स्टीयरिंग। स्टीयरिंग पे आपको सिल्वर साटन का लुक मिलता है, एक अच्छा लुक देती है स्टीयरिंग, ठीक है।
की सेवाएं उपलब्ध है। Janata dental and implant clinic, यहाँ पर दांतों की सभी प्रकार की बीमारियों का इलाज एवं ऑपरेशन।
स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स यहाँ पे आ जाते हैं, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल यहाँ पे आ जाते हैं। वहीं यहाँ पे आपको वॉइस कमांड जैसे फीचर मिलेंगे। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको टिल्ट और और टिल्ट एडजस्टमेंट ही मिलेगा, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता, जो स्टॉक से ये आपको मैनुअल मिलेंगे। ये है हेडलैम्प का, ये है वाइपर का, ये है गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, फुली एनालॉग है, स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर दोनों मिलते हैं, बीच में एमआईडी है। बेसिक सी इन्फॉर्मेशन बेसिकली इसमें आपको देखने को मिलेगी, बाकी सारी वार्निंग लाइट यहाँ पे दिख पा रही है। सेंट्रल कंसोल कुछ इस प्रकार से मिलेगा, सामने सिल्वर का यूज मिलेगा जो कि गाड़ी को काफ़ी अच्छा लुक देते हैं। एसी वेंट बीच वाले आपको मिलेंगे राउंड शेप में जो कि काफ़ी बढ़िया लुक देते हैं डैशबोर्ड को। वहीं साइड वाले जो एसी वेंट है वो आपको मिलते हैं हॉरिजॉन्टल शेप में। सामने मिलता है आपको सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम जो मारुति की सभी गाड़ियों में आता है। वहीं ऑटोमेटिक जो है एसी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। बड़े बड़े यहाँ पे आपको डायल मिलते हैं जो कि लुक काफ़ी अच्छा देते हैं। वहीं भाई नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट मिलेगा, यूएसबी, ऑक्सफोर्ड टू का फोल्डर, फाइव स्पीड का गियर बॉक्स काफ़ी छोटा है, आईआरवीएम ये भी आपको सिंपल मिलेगा। सेफ्टी फीचर्स की बात करें, गाड़ी में आपको दो एयरबैग मिल जाते हैं, वही कोई भी आर्मरेस्ट नहीं मिलता, होना चाहिए था इस वेरिएंट में भाई। दस लाख रुपए आप ले रहे हो गाड़ी को लेने में, आर्मरेस्ट तो यहाँ पे दे देना चाहिए था। सीट की बात करें, डेफिनेटली सीट की कुशनिंग काफ़ी अच्छी है, वहीं अंडर थाई सपोर्ट इन सीट में काफ़ी बेटर आपको देखने को मिलता है। तो ये कहानी हो गई इंटीरियर से। बाकी आप सामने देख पा रहे हैं भाई सीएनजी फुल है। जब भी आप कोई भी सीएनजी गाड़ी लेने जाओगे भाई शोरूम वाले गाड़ी को फुल करके देते हैं, लेकिन पेट्रोल भाई यहाँ पे सुनने हुआ पड़ा है, ठीक है। स्टीयरिंग पे आपको लेदर का यूज मिल जाता है जो कि काफ़ी प्रीमियम लुक देता है स्टीयरिंग को। बाकी ठीक है यार, है ना। अब चलते हैं गाड़ी के पीछे वाले हिस्से में। जो गाड़ी की सीट है आगे वाली वो मैंने फुली आगे की तरफ की हुई है मेरी हाइट के अनुसार। पीछे बैठ के देख लेते हैं। पीछे जाने के लिए आपको इस वाले बटन से, लीवर से आपको ओपन करना पड़ेगा। ओपन कर लेते हैं इसको पहले। ये डोर ओपनिंग वाइड है, ठीक है, एंट्री एग्जिट करने में दिक्कत नहीं होगी। ये वाला पार्ट आपको मिलेगा हार्ड प्लास्टिक, पावर विंडो का बटन, स्पीकर, बोतल होल्डर, एक लीटर की बोतल आएगी, दो लीटर की बोतल नहीं आ सकती। सीट की बात करें तो भाई यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे आगे पीछे, वहीं आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलने वाले। सीट की कुशनिंग काफ़ी अच्छी है। वहीं बीच में हम पे भाई इसलिए दो बंदे तो आराम से बैठ पाएंगे, लेकिन तीन बंदे बैठने में दिक्कत में भी हो सकती है क्योंकि भाई सीट ज़्यादा चौड़ी नहीं है। वही अंडर थाई सपोर्ट भी इसमें आपको डिसेंट मिलेगा, ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा। बाकी कुछ ऐसा लुक निकल के आता है आगे से, अच्छी लगती है भाई गाड़ी। दस लाख रुपए में भाई, वैसे तो अगर मैं बात करूं प्राइस पॉइंट की तो भाई दस लाख रुपए में ये गाड़ी काफ़ी महंगी हो जाती है, लेकिन जो swiftlover है, जो specially black colour Swift V X I C N G छोड़ के Swift Z X I C N G लेना चाहते हैं तो भाई उसके लिए काफ़ी बढ़िया जो है ऑप्शन हो सकता है। आप यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं हाइट एडजस्टमेंट भी काफ़ी अच्छा है, है ना। हाइट वगैरह जो है गाड़ी की काफ़ी ठीक है, लुक गाड़ी का काफ़ी बढ़िया है। वहीं भाई दस लाख रुपए में आपको ऐसी गाड़ी मिल रही है। ऑब्वियस सी बात है भाई, रेट इंक्रीज हो चुके हैं आज के टाइम में सभी गाड़ियों के, ठीक है। अब फाइनली बात करें इंजन के बारे में, क्योंकि वो भी इस गाड़ी की सबसे बड़ी यूएसपी, लोग गाड़ी को लेते हैं इसकी परफॉर्मेंस, इसकी माइलेज की वजह से। हुड को ओपन कर लेते हैं यहाँ से।
अब आपको दिखाते हैं इंजन गाड़ी का। हुड को ओपन करते हैं, ईजिली जो है हुड ओपन हो जाता है यहाँ से, ठीक है। यह है इंजन 1.2 लीटर का four cylinder dual jet engine यहाँ पे मिलता है। 98 bhp, 76 Nm का टॉर्क एंड माइलेज की बात करें लगभग लगभग 31 की माइलेज भाई क्लेम करता है मारुति। हालांकि इंजन काफ़ी प्रूवन है, इंसुलेशन आपको यहाँ पे मिलता है, लेकिन भाई इंजन इस गाड़ी का बहुत ही ज़्यादा प्रूवन है, कोई भी नॉइज़ वाइब्रेशन भाई नहीं आती, बहुत ही मक्खन इंजन है। और इस मक्खन इंजन की वजह से ही भाई लोग जो है स्विफ्ट बाय करते हैं, है ना, मारुति की गाड़ियों को बाय करते हैं, क्योंकि इस गाड़ी के इंजन मारुति की जितने भी गाड़ी आती है उन सबका इंजन भाई गाड़ी की सबसे बड़ी यूएसपी होते हैं, ठीक है। 10 लाख रुपए में क्या ये गाड़ी लेना आपके लिए वर्थ होगा, मुझे कमेंट करके भी आप ज़रूर बता सकते हैं। मिलते हैं आपसे किसी ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye.